दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बड़ी कमाल की चीज़ें बताने वाला हूं पोस्ट मॉडर्निज्म के बारे में। 1939 के आसपास मॉडर्निज्म खत्म हो जाता है और 1940 से शुरू होता है पोस्ट मॉडर्निज्म। अब कोई एक्यूरेट डेट नहीं है, माना जाता है कि 1940 के आसपास से पोस्ट मॉडर्निज्म शुरू हो जाता है। लेकिन मॉडर्न राइटर्स को पढ़ना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि पोस्ट मॉडर्न एज के अंदर भी कुछ राइटर्स ऐसे थे मॉडर्न एज के जो लिख रहे थे, जैसे T S Eliot, Ezra Pound, Dorothy Richardson, ये सब अब भी अपने वर्क्स को लिख रहे थे। तो ये सारे जब मॉडर्न राइटर्स थे, इनको पोस्ट मॉडर्न नहीं कहा जा सकता। तो पोस्ट मॉडर्न थे कौन? पोस्ट मॉडर्न थे Samuel Beckett, Dylan Thomas, Graham Greene, W H Auden, ऐसे बहुत सारे। पोस्ट मॉडर्न राइटर्स ने उन्हीं एक्सपेरिमेंट्स को कंटिन्यू रखा या जारी रखा जो इनसे पहले राइटर्स करना शुरू कर चुके थे, Virginia Woolf, T S Eliot, Ezra Pound, ये सारे। लेकिन पोस्ट मॉडर्न एज में जो एक्सपेरिमेंट्स हो रहे थे वो थे फ्रेगमेंटेशन, पैराडॉक्स, क्वेश्चनेबल नरेशंस। और इस टाइम तक अमेरिकन राइटर्स जो मॉडर्न टाइम पे गिने चुने थे वो पोस्ट मॉडर्न लिटरेचर में अब हिस्सा बनने लगे थे, जैसे Henry Miller, Joseph Heller, H S Thompson, ऐसे बहुत सारे। पोस्ट मॉडर्निज्म में सब कुछ आकर एक हो चुका था। अब इसकी वजह भी थी क्योंकि मॉडर्निज्म तक एनलाइटनमेंट बहुत बढ़ गई थी। एटीन सेंचुरी से हम सबको मालूम है, मॉडर्निज्म को समझना पड़ेगा हमको पहले। मैं आपको बताता हूँ, एटीन सेंचुरी में एनलाइटनमेंट शुरू हुई थी। शुरू होती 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 मॉडर्न एज तक आई और, और तब तक इंग्लैंड में लेबर क्लास, इंडस्ट्रियलाइजेशन और अर्बनाइजेशन उभर उभर कर सामने आया। इंसान ज़रूरत से ज़्यादा साइंस में घुस गया था और उसी की वजह से आगे चलकर दो वर्ल्ड वॉर हुए। फिर मॉडर्न एज जब खत्म हुई, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर और सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद में पोस्ट मॉडर्न एज चालू होती है। तो पोस्ट मॉडर्न ने अपना साइंस पे से भरोसा थोड़ा कम किया और अब्सर्डिटी यानी इंसान जो बेतुकी बातों पर ज़्यादा विश्वास रखता है उस पर ज़्यादा जोर दिया कि इंसान को इतना ज़्यादा इंटेलेक्चुअल होने की ज़रूरत नहीं है। पोस्ट मॉडर्न राइटर्स की राइटिंग में भी आप कुछ ऐसी ही चीज़ें देखोगे, अब्सर्ड लिटरेचर, बेतुका लिटरेचर, कि आप इनकी राइटिंग्स को पढ़ोगे तो एक बार के लिए लगेगा कि क्या ज़रूरत है ऐसा लिटरेचर लिखने की, लेकिन ये ऐसी ही टेक्निक्स का यूज़ करते थे। पोस्ट मॉडर्न लिटरेचर बिल्कुल बदल चुका था। मॉडर्न एज तक तो आपने क्या स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस को समझा, आप स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस में कंफ्यूज हो रहे हो। यहाँ मार्केट में ऐसी ऐसी टेक्निक्स आ गई थी जिनके मैं आपको नाम बताऊं तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। जैसे पैस्टीज। पैस्टीज पैरोडी का अपोजिट होता है। इसके अंदर पुराने वर्क्स के आइडियाज को लिया जाता है और दोनों को जोड़कर एक नया स्टाइल बनाया जाता है। अगर गूगल पर सर्च करोगे तो आपको इसके बारे में डिटेल में मिल जाएगा। मिनिमलिज्म और मैक्सिमलिज्म। मिनिमलिज्म में तो एक स्टोरी के कैरेक्टर्स को, चीज़ों को कॉमन से कॉमन इवेंट्स दिखाए जाते हैं, कॉमन से कॉमन कैरेक्टर्स को दिखाया जाता है। और मैक्सिमलिज्म में डिसऑर्गेनाइज्ड, लेंदी और हाईली डिटेल्ड राइटिंग की जाती है। ये भी टेक्निक्स थी पोस्ट मॉडर्न।
एक टेक्निक थी मैजिकल रियलिज्म। इसके अंदर सच्चाई तो बताते हैं, लेकिन सच्चाई के साथ मैजिक भी दिखाते हैं। यानी नोवेल के अंदर ऐसे ऐसे इवेंट्स होंगे जिन पर आपको भरोसा तक नहीं होगा कि क्या ये सच है, और नोवेल का राइटर आपको क्लियर भी नहीं करेगा कि कहाँ कहाँ पर रियलिटी है और कहाँ कहाँ पर मैजिक। एक स्टाइल होती है मेटाफिक्शन। इसके अंदर राइटिंग और फिक्शन के जरिए रीडर्स को अवेयर किया जाता है। एक टेक्निक होती है इंटरटेक्चुअलिटी, मतलब इसके अंदर किसी पहले के लिटरेरी वर्क को एक्नॉलेज किया जाता है। रीडर इन्वॉल्वमेंट, मतलब ऐसी राइटिंग लिखना जिसमें रीडर का भी इन्वॉल्वमेंट हो जाए, मतलब राइटर रीडर को भी इन्वॉल्व करने की कोशिश कर रहा है राइटिंग के अंदर कि तुम भी आओ इस फिक्शनल नेचर में। ये सब टेक्निक्स पोस्ट मॉडर्न यूज करते थे। अब इनके मेन कैरेक्टरिस्टिक्स क्या थे पोस्ट मॉडर्न्स के? मैंने आपको बताया ये साइंस पर अल्टीमेट फेथ रखना बंद कर चुके थे कि साइंस में ज़्यादा भरोसा नहीं करना। ग्लोबलाइजेशन और मल्टीकल्चरलिज्म में भरोसा रखते थे कि अब पूरा ग्लोब एक हो रहा था, अलग-अलग राइटिंग्स निकल निकल के आ रही थी दुनिया के अलग-अलग हिस्सों से। लिटरेचर सिर्फ इंग्लैंड का नहीं रह गया था, सब जगह से लिटरेचर लिखा जा रहा था। सारे कल्चर्स आपस में मिक्स हो रहे थे और इसी की वजह से architecture, food, music, literature, education, fashion, organisation सब में चेंज आ रहे थे। और मीडिया ने भी काफ़ी हेल्प की थी इस टाइम के लिटरेचर की। लेकिन इन सब के बावजूद भी इस एज का काफ़ी क्रिटिसिज्म किया जाता है, ये बोलकर कि ये समझने में बहुत मुश्किल है, हमेशा प्रॉब्लम्स गिनवाते रहते हैं, सॉल्यूशन तो बताया नहीं, ना तो मॉडर्न्स ने बताया ना पोस्ट मॉडर्न्स ने बताया। और पोस्ट मॉडर्न्स की राइटिंग्स का कोई फॉर्मेट नहीं होता था, बिना फॉर्मेट की राइटिंग होती थी। इस वजह से काफ़ी लोग इसको समझ नहीं पाते। लेकिन दोस्तों कितना भी क्रिटिसिज्म किया जाए, एंड में हम इसका कंक्लूजन ये निकालेंगे कि इसकी वजह से हमें दुनिया को एक डिफरेंट नज़रिए से देखने की अप्रोच मिली, क्योंकि नो डाउट कि दुनिया मॉडर्न्स के बाद में हाफ सेंचुरी में बहुत ज़्यादा तेज़ी से चेंज हुई है और दुनिया मल्टीकल्चरलिज्म की तरफ बढ़ रही है। और इसी के साथ ये वीडियो ख़त्म होती है दोस्तों। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।